हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sushma और आज मैं बनाने जा रही हूं सॉफ्ट एंड स्पंजी matar ka dhokla. तो इसके लिए हमें चाहिए एक कप मटर, दो हरी मिर्च और एक टुकड़ा अदरक का, और नमक टेस्ट के अनुसार लेना है हमें। तो सबसे पहले जार में मटर को पीस लेना है। तो मैंने ये इसमें मटर एक कप मटर इसमें डाल दिया है, अदरक का टुकड़ा डाल दिया है और दोनों हरी मिर्च को इसमें डाल देना है और अब इसे मिक्सी चला के पीस लेना है। तो ये मैंने इसका पेस्ट बना लिया है, ये देखिए। अब इस पेस्ट को एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे ताकि हम इसमें और मसाले मिला सकें। तो ये मैंने इसे एक बर्तन में निकाल लिया है और इसके बाद अब इसमें मैंने ये आधा कप सूजी मिलाई है और अभी आधा कप सूजी मैं थोड़ी देर से फिर से मिलाऊंगी। तो पहले मैंने आधा कप सूजी लिया है, इसमें नमक डाल दिया टेस्ट के अनुसार और ये मैंने एक चम्मच शक्कर डाल दी है। और अब इसमें मैंने ये दो चम्मच दही डाल दिया है खट्टा वाला। और अब इन सभी ingredients को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस प्रकार से इन्हें मिक्स कर लेंगे और इन्हें मिक्स करने के बाद अब आधा कप सूजी मैंने और ऐड कर दिए, मतलब टोटल एक कप सूजी इसमें डालनी है। एक कप मटर में एक कप सूजी लेना है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से इसका घोल तैयार करना है। तो इसमें बहुत कम पानी का इस्तेमाल करना है। जो इसमें सूजी डली है उसे फुलाने के लिए बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पानी, एक एक दो दो चम्मच मैंने पानी इसमें ऐड किया है और फिर इसे अच्छे से घोल लेना है। इस प्रकार से अच्छे से मिला लेना है पूरे ingredients को और एक अच्छा घोल तैयार कर लेना है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस प्रकार से पूरा मिलाने के बाद अब इसे कम से कम आधे घंटे के लिए फूलने के लिए रख देंगे और आधे घंटे के बाद इसे चेक कर लेंगे। तो ये देखिए घोल तैयार है। अब मैंने एक दूसरा पॉट लिया है और इसमें ऑयल ग्रीस कर लेना है। तो सब तरफ ऑयल लगा लेंगे इसमें और इसमें थोड़ा सा बेसन डाल लेंगे ताकि ढोकला पलटने पे आसानी से निकल आए। तो मैंने थोड़ा सा इसमें बेसन डाल दिया है। अब इसे सब तरफ इस प्रकार से हिला लेंगे। अब पॉट रेडी है। अब इस घोल को डालने से पहले इसमें इनो पाउच डाल लेना है। एक इनो पाउच इसमें पूरा लग जाएगा।
तो एक इनो पाउच इसमें पूरा डाल देना है इस प्रकार से और फिर उसके बाद इसे अच्छे से मिला लेना है। और इस प्रकार से मिलाने के बाद ये पूरा मिला लिया है और अब इसे पॉट में उड़ेल देना है, पूरा पलट देना है। और मसाला सब ingradients डालने के बाद अब इसे थोड़ा सा नीचे इस प्रकार से ठोक लेना है ताकि मसाला पूरे में, जो घोल है पूरे में सेट हो जाए अच्छे से। और मैंने कढ़ाई पर कढ़ाई में पहले से पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, तो ये देखिए पानी भी गर्म हो चुका है। अब ढोकले को पकने के लिए रख देंगे, बफाने के लिए, और इसे कम से कम बीस से पच्चीस मिनट के लिए पकाना है मीडियम फ्लेम पे। पच्चीस मिनट के बाद ये देखिए dhokla फूल चुका है ऊपर तक। अब इसे चेक कर लेते हैं कि अंदर तक पका है नहीं, तो चाकू में कुछ भी लग के नहीं आया है, इसका मतलब है कि dhokla अच्छे से पक चुका है। अब इसे बाहर निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए भी रख देना है। कम से कम दस से पंद्रह मिनट इसे ढाँक के ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे इस प्रकार से चारों तरफ से चाकू से किनारे इसके अलग कर लेने हैं और इसे किसी बड़ी प्लेट पे, बड़े बर्तन के ऊपर, थाली के ऊपर पलट देना है इस प्रकार से। तो ये देखिए कितनी आसानी से dhokla बाहर आ जाता है। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट स्पंजी dhokla बनके तैयार है। अब इस पे बघार लगा देंगे। तो ये मैंने थोड़ा सा इसमें तेल डाल दिया है और तेल को गर्म होने देंगे। और इसमें सबसे पहले मैंने ये heeng डाल दी है और उसके बाद राई डाल देना है, बारीक वाली राई, और करी पत्ता से ये बघार लगाएंगे। अब इसे ढोकले के ऊपर पलट देंगे, इस प्रकार से पूरे में फैला देंगे। तो dhokla में बघार भी लग गया। अब इसमें कट लगा देंगे। देखिए कितना बढ़िया dhokla बना है। इसमें इस प्रकार से चाकू से काट काट लेंगे इसे चाकू से। ये देखिए सारे पीस पीस कर लिए मैंने और अब आप इसे प्लेट में रख के सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए सॉफ्ट एंड स्पंजी matar ka dhokla तैयार है।